हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं ऐसे आइसक्रीम की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे मुंह में डालते ही घुल जाने वाली है। बनाना बिल्कुल भी आसान और खाने में बहुत ज़्यादा क्रीमी क्रीमी लगती है। तो फ्रेंड्स, ना ही आपको इसमें विपिंगक्रिम डालने की ज़रूरत, ना फूड कलर, ना एसेंस, और क्रीमी क्रीमी बन के आइसक्रीम तैयार हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे तीन आम ले ली हूँ और आम को मैंने फ्रेश करके धो ली। तो फ्रेंड्स, आम के छिलके को मैं हल्के हल्के हाथों से हटा के रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए, आम के छिलके से लग रहा है क्या आम कच्चे हैं, तो नहीं, ये देसी आम है। तो छिलके रहते हैं इसका हरे, लेकिन आम अंदर से बहुत ज़्यादा अच्छे से पक के रेडी होते हैं। ये देखिए, तो अब ना मैं सारे आम के पल्प को निकाल के रेडी कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैं ना सारे आम के पल्प को निकाल के मिक्सी जार में डाल दी और मैं उसे पीस के रेडी कर ली हूँ। तो मैं यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली और कढ़ाई में मैं डाल दूँगी एक गिलास दूध। तो मैंने मलाई सहित दूध यूज़ कर रही हूँ। साथ ही मैं डाल दी इसमें मिठास के अनुसार चीनी और दो चम्मच मैं इसमें मिल्क पाउडर डाल दूँगी और इसे ना अच्छी तरह से हल्के हल्के हाथों से मैं फेंट के मिला के रेडी कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, तो अब मैं यहाँ पे गैस ऑन करके कढ़ाई को रख दी हूँ और अब मैं दूध को तब तक पकाऊंगी जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स, दूध से उबाल आना स्टार्ट हो गया है। तो मैं यहाँ पे एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर ले ली और कॉर्नफ्लावर में मैं दूध मिला के उसका एक घोल बना ली हूँ। और अब मैं इस उबलते हुए दूध में थोड़े थोड़े घोल डालते जाऊँगी और उसे मिलाते जाऊँगी। तो फ्रेंड्स, अब मैं घोल डालने के बाद गैस की फ्लेम को हाई मीडियम फ्लेम पे कर दी हूँ और मैं इसे लगातार चलाते जाऊंगी। तो इसे तब तक चलाना है जब तक कि जो घोल डाले वो बिल्कुल गाढ़ा ना हो जाए। और ये देखिए गाढ़ा हो गया है। तो मैंने कढ़ाई से इस बाउल में निकाल के सारे बेटर को डाल दी और ये देखिए अच्छी तरह से ठंडे हो गए और ये थिक भी हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इसे दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से फेंट के रेडी कर ली हूँ। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी आम के पल्प और आम के पल्प को अच्छी तरह से मैं दूध में मिला के रेडी कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, तो मैं इसमें फूड कलर, एसेंस वगैरह बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रही हूँ। और ये आइसक्रीम ना खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बिल्कुल लगेगा क्या सारा आइसक्रीम आम की बनी हुई है। तो मैं इसमें थोड़े से आलमंड और काजू को बारीक कट करके डाल दी और थोड़े से आम के पल्प को मैंने पीसेस में कट कर लिए थे उसे डाल दी। अगर ड्राई फ्रूट डालने का मन हो तो डालें, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए, मैं सभी चीज़ों को डालने के बाद अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आइसक्रीम का मोल्ड ले ली हूँ और मोल्ड को ना मैं थोड़ी देर फ्रिज में रख दिए थे। तो अब मैं इसमें सारे आइसक्रीम के बेटर को डाल दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इस आइसक्रीम को एक बार बना के खा लेंगे तो यकीन मानिए आप मार्केट की Mango kulfi खाना बिल्कुल भी भूल जाएंगे। और घर की बनी हुई तो बिल्कुल भी फ्रेश होती है और ना ही इसमें कोई केमिकल वगैरह डाला जाता है और एकदम से फ्रेश Mango kulfi बना के आराम से खा सकते हैं। बनाना तो है ना बिल्कुल भी आसान। तो मैं इसे सात से आठ घंटे तक फ्रीजर में सेट होने के लिए रख दिया और ये देखिए बिल्कुल सेट हो गए हैं। तो अब मैं यहाँ पे एक गिलास पानी ले ली हूँ और एक एक करके सारे कुल्फ़ी के जो मोल्ड है मैं उसे डुबो के इसमें पानी में थोड़ी देर रखूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे थोड़ी देर डुबोने के बाद यही होता है, बहुत ही आसानी से आइसक्रीम निकल जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो है ना इस आइसक्रीम को बनाना बिल्कुल भी आसान। तो फ्रेंड्स, आपको जब भी मन करे तभी आप इसे झटपट से बना सकते हैं और फ्रेश खाएं, फ्रेश खिलाएं, अपने फैमिली को भी खिलाएं। और एक बार अगर खा बना के खा लेंगे तो यकीन मानिए आपको दोबारा बनाने का मन करेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आइसक्रीम टेस्टी यम्मी लगे तो एक प्यारा सा कमेंट भी कीजिएगा। ये देखिए कितनी ज़्यादा क्रीमी क्रीमी बन के रेडी हुई है। ये देखिए मैं खा के दिखा रही हूँ। वाह, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगी। सो बाय बाय।